खाने में चाहिए टेस्ट घर पर मंगवा कर खाएं सुंदरम का खाना।
तो सुंदरम है बेस्ट। फ्री होम डिलीवरी के लिए अभी कॉल करें
8969339666। हमारा पता है
Maa Gayatri ply, first floor, auto stand, Naugachia, NH 31।
सभी तरह के फास्ट फूड जैसे roll, chowmein, momos, biryani, noodles, सभी तरह के चाइनीज फूड के लिए जरूर पधारें।
Sundaram fast food, Rajendra colony मोड़, स्टेशन के सामने, नवगछिया।
नमस्कार, मैं हूं निधि झा और आप देख रहे हैं GS news. आइए शुरुआत करते हैं बिहार की प्राइम टाइम खबरें। तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय के महासचिव प्रोफेसर जगधर मंडल को असामाजिक तत्वों ने किया परेशान। तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय के महासचिव प्रोफेसर जगधर मंडल सह फिजिक्स विभाग के विभागीय अध्यक्ष के साथ असामाजिक तत्वों ने मारपीट की है। प्रोफेसर जगधर, उनके दो पुत्र नितिन व उत्कर्ष और उनकी पत्नी भी जख्मी हुई है। घायल सभी को इलाज के लिए अस्पताल भेजा गया है। घटना के बाबत में बताया जा रहा है कि विश्वविद्यालय थाना क्षेत्र के परबत्ती मोहल्ले में प्रोफेसर की पत्नी अपने बेटे के साथ बाजार जा रहे थे। उसी समय कुछ मनचलों ने उन पर हमला कर दिया। पटना में बनाए गए 14 नए कंटेनमेंट जोन आज किए जाएंगे सील। देश भर में कोरोना के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए हाहाकार मचा हुआ है। बिहार में भी कोरोना केस की संख्या तेजी से बढ़ती जा रही है। राजधानी पटना में प्रशासन ने 14 नए कंटेनमेंट जोन बनाए हैं। सबसे अधिक 7 कंटेनमेंट जोन पटना सदर अनुमंडलीय में बनाए गए हैं, जबकि पटना सिटी में 5 और कंकड़बाग में 3 जोन बनाए गए हैं। जिला प्रशासन द्वारा जिन इलाके को कंटेनमेंट जोन बनाया गया है उसे सील करने की कार्रवाई आज से शुरू कर दी गई है। पटना में अतिक्रमण हटाओ अभियान शुरू, सड़क पर उतरे डीएम और कमिश्नर। पटना में कोरोना संकट के बीच बिहार विधानसभा चुनाव के बाद त्योहारों का दौर खत्म होते ही पटना जिला प्रशासन एक बार फिर से अतिक्रमण हटाओ अभियान में जुट गई है। दो अपराधियों को भीड़ ने पकड़कर बेरहमी से पीटा। जदयू विधायक के 3 करीबी को मारी थी गोली। गोपालगंज के जदयू विधायक पप्पू पांडे के 3 करीबी लोगों को गोली मारकर भाग रहे दो अपराधियों को भीड़ ने पकड़कर जमकर पिटाई की। भीड़ दोनों को मार देना चाहती थी। यह घटना गोपालपुर के राजा बाजार की बताई जा रही है। दुकान में लगी भीषण आग, लाखों का सामान जलकर हुआ राख। बेगूसराय के एक सजावट दुकान में अचानक भीषण आग लग गई। दुकान के मालिक समेत पूरे परिवार वाले उसी घर में फंस गए। आग लगने के बाद काफी देर तक अफरा तफरी का माहौल उत्पन्न हो गया। घटना बखरी थाना क्षेत्र के बखरी का बाजार की बताई जा रही है।
लालू परिवार का सदस्य बोलता है तो लहजे पर खूब लगते हैं ठहाके, अध्यक्ष हो या सीएम खुद पर नहीं रख पाते काबू। बिहार विधानमंडल का सत्र तो शुक्रवार को समाप्त हो गया, लेकिन इस दौरान सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों का रुख आक्रमण रहा है। सदनों में जो दृश्य देखने को मिला है वो शायद ही कभी देखने को मिला होगा। कल विधानसभा के सत्र में तेजस्वी यादव और नीतीश कुमार आमने सामने हुए, लेकिन आक्रमण माहौल में भी नेताओं ने खूब ठहाके लगाए और ठहाकों का कारण था लालू परिवार। बदले के तहत अप्रशिक्षित शिक्षकों को बर्खास्त कर रही है राज्य सरकार, नियोजित शिक्षक संघ गोपगुट ने लगाया आरोप। पटना में सूबे के अप्रशिक्षित शिक्षकों की बर्खास्ती के कार्रवाई का टीईटी एसटीईटी उत्तीर्ण नियोजित शिक्षक संघ गोपगुट ने तीखा विरोध किया है। गोपगुट ने नीतीश सरकार पर आरोप लगाते हुए कहा है कि विगत विधानसभा चुनाव में शिक्षक कर्मचारियों के द्वारा एनडीए विरोध मतदान पर सरकार आरटीई के बहाने बदले की कार्रवाई कर रही है। संघ के प्रदेश अध्यक्ष मार्कंडेय पाठक एवं प्रदेश प्रवक्ता अश्विनी पांडे ने कहा है कि अगर आरटीई इतना ही बाध्यकारी है तो फिर बिहार में 2.5 लाख से अधिक शिक्षकों के पद रिक्त रहने के लिए जिम्मेदार व्यक्तियों पर कार्रवाई क्यों नहीं। दरभंगा में मास्क जांच के लिए सड़क पर उतरे डीएम और एसपी, 5 प्रतिष्ठानों को किया गया सील। दरभंगा में कोरोना वायरस से बचाव और सुरक्षा के लिए बिहार सरकार द्वारा जारी आदेश के आलोक में सार्वजनिक स्थलों पर मास्क पहनना अनिवार्य कर दिया गया है। रफ्तार बस ने 2 लोगों को कुचला, मौके पर ही एक व्यक्ति की दर्दनाक मौत। यह घटना नवादा की बताई जा रही है, जहां एक भीषण सड़क हादसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई है, जबकि इस घटना में एक अन्य व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गई है। पुलिस इस घटना की छानबीन में लगी हुई। बिहार में मिले कोरोना के 713 नए मरीज, राज्य में पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा पहुंचा 23,45,053। बिहार में कोरोना का कहर लगातार जारी है। नए अपडेट के अनुसार बिहार में 713 लोग कोरोना के पॉजिटिव पाए गए हैं। इसके साथ ही राज्य में कोरोना संक्रमण की संख्या बढ़कर 23,35,053 हो गई है। बिहार में फिलहाल 6,258 लोग कोरोना के एक्टिव मरीज पाए गए हैं।
Naugachia सहित आसपास के लोगों के लिए खुशखबरी, अब एक फोन घुमाओ घर पर सामान पाओ। अब बाजार जाकर ही राशन खरीदने की क्या है जरूरत, जब ओई मार्ट है आपके लिए तैयार। ओई मार्ट के मोबाइल ऐप व वेबसाइट से करें खुलकर खरीदारी, पाएं होम डिलीवरी। संपर्क करें 8340371787, 7325052437।